देखने में जितना अच्छा लगता है, उससे कहीं ज़्यादा ये स्वादिष्ट होता है और बहुत कम समय में कम चीज़ों के साथ हमारा झटपट तैयार होने वाला नाश्ता recipe देखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं Santosh, welcome to my YouTube channel delicious pakwaan. मैं आज आपके लिए recipe में लेके आई हूँ suji ke appe, जो कि बहुत झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं। सबसे पहले मैं एक बड़े बॉल में चार से पाँच चम्मच suji के लिए और उसके बाद मैं लूँगी दही। दही मैंने इस क्वांटिटी लेनी है इस तरह, ताकि जो कि हमारी suji है पूरी तरह उस पर मिक्स हो जाए। हमने बहुत ज़्यादा दही भी नहीं लेना और सिर्फ हमने suji को ही उसमें मिक्स करना है। ये हमारा झटपट बनकर नाश्ता तैयार हो जाता है suji से, और क्योंकि suji फूल जाती है तो इसके लिए हम इसको जब दही मिक्स कर लेंगे तो इसको एक उसके ढक्कन के साथ हम कवर करके suji को रखेंगे। तो पहले जब जो भी डाइट चार्ट फॉलो करते हैं, ये suji का जो नाश्ता है बहुत हेल्दी है और जल्दी बनने वाला है और जल्दी इसके खाने के बाद इसको जल्दी भूख भी नहीं लगती। हम बहुत देर तक बिना कुछ और खाए रह सकते हैं और झटपट बनकर ये तैयार हो जाता है और बहुत ही स्वाद बनता है। तो इसको अब मैंने suji को दही के साथ मिक्स कर लिया और अब मैं इसको ढक्कन के साथ ढककर रख दूँगी। कम से कम इसको दस से पंद्रह मिनट के लिए रख दूँगी। अब दस पंद्रह मिनट हो चुके हैं, मैं चेक करूँगी हमारी suji पहले से फूल चुकी है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसको हम मिक्सचर इसका बनाएंगे appe के लिए। हमने बहुत ज़्यादा पानी एकदम से नहीं डालना और हम मिक्सचर इस तरह का बनाएंगे टेक्सचर जो कि है कि हमारा appe इसके अच्छे बन जाए, क्योंकि suji फूल जाती है। और देखना धीरे-धीरे हम पानी ऐड करेंगे और ऐड करने के बाद इसको हम स्पैचुला से बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखो कितना अच्छा हमारा टेक्सचर बन चुका है। ये हमारा अब मैं डालूंगी नमक। मैंने यहाँ पे सेंधा नमक लिया, आप चाहे कोई भी नमक ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और काली मिर्च लिया, काली मिर्च का पाउडर लिया छोटा चम्मच। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। suji बैटर तैयार करने के बाद अब मैं एक लूँगी तड़का पैन और उसमें थोड़ा एक दो से तीन चम्मच लूँगी ऑयल के। Cooking ऑयल कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। फिर उसमें मैंने डाला मस्टर्ड सीड, राई जिसको बोलते हैं, और उसमें एक से डेढ़ चम्मच लिया। अब मैं डालूँगी इसमें थोड़ा पिंच एक हींग। ये हींग है जो हमारा बहुत ही फ्लेवर अच्छा देते हैं और इसके साथ डाइजेशन भी हमारी ठीक होती है। अब मैंने दस से पंद्रह के करीब पत्ते यहाँ पे कड़ी पत्ता लिया और उसको भी उस इसमें फ्राई कर लूँगी तेल में। अब मैंने दो यहाँ पे हरी मिर्च थी वो चॉप की हुई थी, उसको भी साथ में इसमें फ्राई कर लूँगी।
और जब ये फ्राई हो जाएगा, तब इसको थोड़ा सा ठंडा करने के बाद मैं जो हमारा मिक्सचर है, बैटर है, वो उसमें डाल दूँगी। ये देखो कितना अच्छा हमारा बैटर बनके तैयार हो गया। आप चाहे अगर कोई, जब मैंने हरा धनिया चॉप किया था वो भी डाला। आप चाहे कोई इसमें अगर अपने मनपसंद की सब्ज़ी भी डालना चाहते हो तो आप बारीक चॉप करके, फाइनली चॉप करके उसको डाल भी सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और मैंने यहाँ पे दो चम्मच लिए यहाँ इनो के, इनो पाउडर के। इनो क्योंकि इस suji में जब डालते हैं और फूल जाती है और हमारा जो बैटर है फ्लफ़ी बन जाता है, इससे हमारे appe बहुत सॉफ्ट बनते हैं। ये देखो हमारा कितना अच्छा सॉफ्ट है, बैटर है, फ्लफ़ी बनकर तैयार हो चुका है। अब मैं appe स्टैंड लूँगी और उसको अच्छे से गर्म करने के बाद और ऑयलिंग करने के बाद जो भी हमारा बैटर है थोड़ा-थोड़ा करके सभी इसमें जो appe स्टैंड है उसमें डाल दूँगी। अच्छे से इसको फाइनली सब डाल दूँगी। देखो ये कितना अच्छा लग रहा है। अब इसको एक मैं लिड की हेल्प से उसको ढक कर रख दूँगी ताकि ये अच्छे से पक जाए। ज हमने बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखना, हमने इसको मीडियम फ्लेम पे पकाना है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा हाई करेंगे तो ये जल जाएगा। तो इसलिए मीडियम पे ये अंदर से सॉफ्ट हो जाएगा और पूरी तरह पक जाएगा। अब मैं कोई दो चार मिनट के बाद इसको चेक करूँगी और देखूँगी कि ये कैसे बन गए। और इसको जैसे ऊपर से तो ये तकरीबन बन चुके हैं, मतलब हम दूसरी एक साइड पक चुकी है, क्योंकि हमारी suji है जो देखने से पता चल जाता है कि अब ये हमारे appe है तैयार हो गए एक साइड से। तो जो सारे appe हैं हम इनको चम्मच की हेल्प से सभी को साइड पलट देंगे। और सारी साइड्स पलटने के बाद थोड़ा सा मैं इसको ऑयल ऑयल लगाऊँगी सभी के ऊपर, ताकि ये और सॉफ्ट लगे, सॉफ्ट बने। ये बनकर कितने अच्छे देखने में लग रहे हैं, ये इतने ही स्वाद होते हैं और ये खाने में इतने स्वादिष्ट होते हैं कि आप इसको दिन में एक बार ज़रूर खाना चाहोगे अगर एक बार आप खा चुके। आप देखना इसको। अब हम दूसरी दो चार मिनट के बाद फिर चेक करेंगे इसकी दूसरी साइड। अब ये दोनों तरफ से पक चुके हैं। अब ये खाने के लिए रेडी हो चुके हैं। आप मेरी इस recipe को ट्राई ज़रूर करना, अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और इस recipe को ट्राई ज़रूर करना। ये देखो कितने अच्छे लग रहे हैं और ये हेल्दी हमारा नाश्ता है और घर पर ही दस मिनट में झटपट बनकर तैयार हो जाता है। ये अब खाने के लिए रेडी हो चुके हैं।